कि अब देखते हैं कि जो रिलेटीव वेलास्टी का कॉंसेप्ट है वो हमारे कॉस्टेंज को कितना एजी कर देता है कि आगे हम मृत इस अब देटीव अब आएज होगी Amazing तो यानि कि A की वेलोस्टी बी को कैसी लगेगी, अगर मैं कहता VBA तो वेलोस्टी ओफ B तो वेलोस्टी ओफ B वेलोस्टी कैसी लगेगी, जैसे मैं रेस्ट पे बैठा हूँ और एक स्कूटर वाला मेरे सामने से जाता है तो मेरे अकोडिंग मैं कहूंगा, स्कूटर वाला इस मोशन लेकिन स्कूटर वाले के अकोडिंग मैं मोशन Michein में हूँग। यह हमारी डेली लेइंग्विज की बात नहीं हो रही है यह फिजिक्स में अगोड़ तो फिजिक्स में नथिंग इस पर्टफेक्ट एस नथिंग इस इन पर्फेक्ट मोशें यह मैं पहले भी आपको समझा चुकर हूं तो अटलेटी वेलोस्टी आप देखते हैं हमारा कितने कॉंसेप्स असान करती है तो एक छोटा सा मैं कॉश्चन लेता हूं यह कॉश्चन पहले एक्जैम्स में कई बार आचको है और आपके पास आया भी हो तो यह कॉश्चन कई बार प्रोब्लमेटिक हो जाता है तो मैं आज इसको प्रसिंपल वें में इकरा रहा हूं आपको तो एक इक्विलेटरल ट्राइंगल है और तीन पार्टिकल रखे हैं तीन कॉर्णर पर पर पार्टिकल एबीसी एक्विलेटरल ट्राइंगल है तो इस साइड इस ए ओके नाओ यह पार्टिकल इसकी तरफ चल रहा है दोन तीनों की स्पीट जो है यह पार्टिकल month ज़न रहा है यह सचार में च्रा पर्टिकल टरफ लुक्लन साथ Trib is the speed constant V. अब simply mind में इस्टिक करता है कि यह तो मिलेंगी यह नहीं. कि यह ऐसे जा रहा है, यह ऐसे जा रहा है constant speed से जब तक यह यहां तक पहुछेगा, यह यहां तक पहुछेगा, यह यहां तक महुछेगा. लेकिन थोड़ा सा question हमने ध्यान से करना है कि यह PARTICLE इस PARTICLE की तरफ जा रहा है ना कि यह PARTICLE इस CORNER की तरफ जा रहा है तो जैसे से PARTICLE अपना path change करेगा यह PARTICLE भी अपना path change करेगा तो होगा यह कि यह CENTR पर आके मिलेंगे कैसे, यह PARTICLE आगे जा रहा है यह वाला इसको follow करेगा तो कुछ ऐसे इस टाइब का पाथ फुल होगा and they will meet all at center संज में आ गया अब यह तो संज में आ गया कि they will meet at center the question is कि after how much time they will meet at center तो अब इस question को करने के लिए अब जो पहला मैथड़ देखिए जैसे हमारे पास मैं थो ट्रेंगल बड़ा बनाता हूं कि सबसे पहले हम यह डिस्टेंस बता होना चाहिए कि यह डिस्टेंस कितना है इस इस एग भी and this is c now this side is a मैं यहां से perpendicular ट्रो करूँ तो यह half हो जाएगा a by 2 और यह है पूरा a तो मैं इसमें पाइथा गुरस्त्रम लगा हूं तो यह value जो हमारे पास आ जाएगी this will be root of a square minus a square by 4 because a by 2 ka square क्या हो जाएगा a square by 4 तो यह जो हाजाएगा हमारे पास root 3 a by 2 तो a से यह point मैं कहूं ओ तो a o is root 3 a by 2 now this centroid this centroid divide this line in 2 is to 1 यह यह portion two-third है और यह portion one-third है okay so if I need to find out this one say मैं कहता हूं इस point o dash to a o dash is two-third of a o or two by third of a o is what we find out it is root 3 a by 2 so into root 3 a by 2 2 say to cancel out 3 say यह जाएगा तो हुरी में दरीज root 3 in denominator so it is a by root 3 so यह distance a by root 3 तो यह भी a by root 3 यह वाला distance यहां से भी a by root 3 सबसंद में आ रहा है clear तो यह हमरे पास a o dash आ गया a o dash और b o dash यह सभी equal होंगे ओके जी क्या और कोई असान method हो सकता है यह निकालने का अगर किसी को यह पता ही ना हो कि centroid two is to one way divide हो रहा है इस question को कैसे करेगा यह को और method है देखिए कि if I call this as R यह distance हमने R ले लिया यह पूरा एंगल 60 डिग्री होगा R cos theta so R cos theta this one यहां सिले कि यहां तक यह R cos theta और यह होगा R sin theta so R cos theta is will be equal to a by 2 cos theta is how much root 3 30 cos 30 because cos 30 की value कितनी होगे हमारे पास प्रूट 3 by 2 तो रूट 3 by 2 is a by 2 2 से 2 cancel out R की value again a by root 3 देखो होगे चोड़ा method पहले यह बढ़ा था तो इस्टूबन में द्वाइट करना सब पाइथा पर सबाया फिर यह किया अब यह जो वेलोस्ट्री है भी इसको यह यहां जाना है यह एंगल है 30 डिग्री तो वी इस तरफ इस तरफ कुन सा अब हम सिंपल लगा सकते हैं स्पीड इस इस डिस्टेंस अपॉन टाइम स्पीड इस डिस्टेंस अपॉन टाइम तो दिस्टेंस हाँ मुच अब निकाला था ए भाइट रूट 3 and time we need to find out speed कि तना है हमारे पास V cos 30 cos 30 में डिर्ट लिख रहे हूं cos 30 is root 3 by 2 सब्सक्राइब आ रहे है now यह root 3 जो है अब टाइम को इतर ले जाए और सब चीज को नीचे ले आईए यह आजाएगा हमारे पास T is equals to A upon root 3 2 ओपर और यह जो V root 3 V है यह नीचे है तो यह आगया हमारे पास 2 A upon 3 V so time is 2 A upon 3 V this will be the time occupied तो एक मेथड यह है हमारे पास थोड़ा जलेंदी है अब इसको शोट में कैसे कर सकते हैं हम मैं बताता हूं पर इसको नोट कर लिजिए ओके लेक्स मेथर देखते हैं रिलेटिव वेलासिटी इसका फॉर्मला होता है रिलेटिव वेलासिटी इसको रिलेटिव डिस्प्लेस्मेंट अब इसका क्या मेनिंग है जरा दिखते हैं जरा मैं फिर से एक बार डाइग्राम बड़ा बनाता हूं यह पार्टिकल इधर जा रहा है विद वेलासिटी वी और यह वाला जो पार्टिकल है यह इधर जा रहा है विद वेलासिटी अब मैं इस वी को कॉंपोनेंट में डिवाइड कर लेता हूं ठीक है ना देखिए अब इसके दो कंपोनेंट होंगे इस एंगल इस 60 डिगरी तो यह कॉंपोनेंट जो इस तरफ आएगा इस वी कॉस सिक्स्टी थीटा के सासवला कॉंपोनेंट कॉस कॉंपोनेंट थीटा के पॉजिट इसकी हमें जोड़ती नहीं है अब यह दोनों पार्टिकल जाहें किसी भी पात से जैसे मरजी पहुंचे हो विल मीट एट सेंटर अब इनिशल डिस्प्लेस्मेंट इन दोनों के बीच में था ए और दोनों यहां मिलके तो फानल डिस्प्लेस्मेंट क्या होगी जिरो तो द इस और से टाम लगा हो तो पहुंचने में तो यह बाइट अब आते रिलेटिव वेलोसिटी की यह दोनों आ पोजिट में आ रहे हैं तो यह क्या कर देंगे हम एड तो रिलेटिव वेलोसिटी अ कि वी इस तरफ और यह वी को 60 अब लुए ब्लस वी कॉस 60. को 60 इस वह बाइट काुछोग जाए हचब हम पाइट 2 इस ट्रीव बाइट 2 वेलो वेलेट का दिजिए ज़ु less लाइट 2nd And the time is 2a 3r d कि यह के दो लेंड में कोश्चिन हो गया उससे पहले मेथेड से तो हाब आपको मिखल संद में आ गया कि अच्छा चलिए एक कोश्चन और मैं दे रहा हूं कि स्क्वेयर में फिर से चार पार्टिकल है यह इसकी तरफ यह इसकी तरफ यह इसकी तरफ और यह इसकी तरफ भी सेंव घलल वी सभी आजरी वेड सबी अचेह सटे एक साइड है अगर कि यह असान फोड़ा से इसमें आज में यह इसेंस कितना हो गया पूरा रुट त्वे यह बाइब आब रुट तो पास्ट कर रहा हूं बकी आप समझ जाएंगे समझ जा रहें इस एंगल इस 45 डिग्री तो इस तरफ कॉंपनेट क्या आजएगा वी कोस 45 तो टाइम इस इस दिस्टेंस ए बाइ रूट टू अपन वी कोस 45 कोस 45 इस वन बाइ रूट टू रूट टू से रूट टू कैंसल आउट टाइम इस एबाइ तो यह असान हो गया यह यह लेटी वलोस्टी वरज़े करता हूं तो यह वी इस तरफ यह एंगल क्या होगा 90 डिग्री इस वी का कोई कॉंपोनेट इस तरफ नहीं अब मैं कोई आपको दे रहा हूं हम वोग के लिए पैटिस कीजेगा नहीं आया तो आप मुझे इंफर्म कर सकते हैं कि यह कोई ब्सक्राइब कोई आपको नहीं आया आप जब यह चैनल सब्सक्राइब परेंगे तो नीचे आप उसके में से पूछ सकते हैं तो मैं आपको इंफर्म कर दो कैसी करना इस क्वेश्चन को मेरे पास अब एक रेगुलर हेग्जागन है अगे इच साइड है इस एग इच पर्तिकल इस मुविवार्श परिस पर्सीदिंं कंट विट विश्यागन यहीं कि अस्पीट से आपने करना है ठीक है चलिए ओल्द बेस्ट